नमश्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चानल दीपा वली में कैसे हैं आप सब? बढ़ियां? मैं भी एकदम बढ़ियां आपमे विश्वास, जिसे आप Self Confidence भी कहते हैं हमारे जीवन का आधार है अगर इसमें कमी होती है, तो जीवन का आधार हिल जाता है कर सोचती हूँ कि ये वही लोग हैं जो Confidence से भरे होते थे पर आज इस दुनिया की भीड में जाने कहां खो गए हैं तो आज की इस वीडियो में मैं आपको आपमे विश्वास को आसानी से पढ़ाने की उपाई बताने जा रही हूँ जो मेरे अनुभव के अधार पर हैं और इनसे मुझे सो प्रतीशत लाव मिलाए इसलिए अब मैं आपसे ये सब शेयर कर रही हूँ आगे बढ़ने से पहले अगर आपने दीपा वली को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करें मेरे साथ हमेशा बरे रहने के लिए हर किसी की लाइफ में एक ऐसा टाइम आता है जब आपको आत्मे विश्वास की कमी हो जाती है मेभी आपकी फामिली कंडिशन्स की वज़े से मेभी आप किसी को बहुत प्यार करते हो और वो आपको रिस्पॉंस नहीं करे इस वज़े से मेभी आपकी जिन्दगी में आपको कुछ आसफलताएं मिली हो इस वज़े से और मेभी आपके साथ कुछ ऐसी घटना होई हो जिसकी वज़े से मेरे साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ जिन्दिकी की राह में कुछ ऐसे ऐसे लम्हें आए जिसमें बहुत सारे मेरे प्रेजन मुझे छोड़कर बहुत दूर चले गए बहुत सारे लोगा ने धोके भी दिये जिससे मैं काफी तूट गई लेकिन आपको जानकर आश्चरे होगा कि मैं अच उन सबसे उपर उठकर एक confidence से बरी हुई लड़की हूँ जो आपके सामने confidence से भरा हुआ वीडियो प्रसुत कर रही हूँ चले मैं आपको बताती हूँ कि कैसे बढ़ाए अपने आत्मे विश्वास को सबसे पहला अपने आप से जूट ना बोलें Be honest with you yourself सबसे पहले अपने अंदर की कमी, डर और आत्मे विश्वास में कमी के बारे में खुद से कहें उसे स्वीकार करें और ठान लें कि इसे हर हाल में ठीक करना है दूसरा आई कॉन्टैक्ट करें किसी से भी बात करते वक्त उसे नजर मिला कर बात करें अपने आप ही आत्मे विश्वास की व्यद्धी होगी और किसी से बात करते समय डरे ना तीसरा, ये सब करने की शुरुवात आपको अपने लोगों के बीच से ही करनी पड़ेगी अगर आपमे आत्मे विश्वास की कमी है और आप करी लोगों के बीच नहीं बोल पा रहे हैं या कुछ आपको प्रॉब्लम हो रही है तो सबसे पहले बोलने की शुरुवात आपको अपने घर के खुद के सदस्यों और अपने दोस्तों के बीच ही करनी पड़ेगी आप उनके मजाक उडाने से ना डरें घर में छोटे छोटे फंक्शन में अपना युगदान दें और अपना 100 प्रतीशत लगाएं इससे आपका आत्मे विश्वास बहुत बढ़ेगा अपनी एक स्ट्राटेजी बनाएं कोई भी काम करने के लिए एक थोड़ा सा रफ आइडिया लें जिसमें उस कारे का पूरा व्योरा सामें शामिल हो और उसके थोड़ा परिनाम का भी अनुमान लगाएं और अगर आप इसी ट्राक पर काम करेंगे तो आपको सही गलत का प किस्वास बहुत बढ़ जाता है गलती करने से ना डरें आपको एक किस्सा सुनाती हूं पहले जब हम कॉलेज में प्रेजनेशन दिया करते थे तो मैं कभी प्रेजनेशन देने के लिए आगे नहीं आती थी फिर मेरे दोस्तों ने मुझे बोला कि नहीं प्रेजनेशन दो क को सुधाने की कोशिश करो एक बहुत इंपोर्टन पॉइंट है कि फेल होने से ना डरें आदी से जादा लोग यह करते हैं कि यार मैं तो यह मैं तो करी नहीं पाऊंगा यह तो मैं नहीं करूँ नहीं हमेशा सही परिणाम की कल्पना नहीं करनी है कभी-कभी निराशा मिल पर इसी सिवकार करें क्योंकि गलती तो हर इंसान से होती हो गलती करके ही इंसान सीखता है जो नीचे गिरते हैं वो बुलंदियों को छुते हैं इसलिए फेल होने के डर से अपने आत्मे विश्वास को कम ना होने दे बलकि अपनी गलती का अवलोगन करें और उससे सुधा एक और बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है अच्छे लोगों का अनुसरेंट करें कई बार हम कहते हैं कि हाँ यह हमारा आइडियल हमें इससे इंस्परेशन लेनी चाहिए और हमें इसके जैसा ही करना चाहिए आप अपने आप में बहुत आत्मे विश्वास का अनुभर कर हैं लेकिन बदलाव से आप खुद को अपने आप में confident feel करेंगे अपने अपने उत्साहिट फील करेंगे और थोड़ा stylish रहने से आत्मे विश्वास बढ़ता है तो यह सारी टिप्स को आप अपने जीवन में उतार सकते हैं इससे आप खुद में आत्मे विश्वास के साथ साथ उत्सा और खुशी और satisfaction भी महसूस करेंगे आत्मे विश्वास बहुत ज़्यादा जरूरी है इसकी होने से जिन्दगी की बहुत सारी मुश्किलें आसान हो जाती है दोस्तों थोड़ा सा आत्मे विश्वास बढ़ाने के लिए आपको कुछ ध्यान और योग भी करना चाहिए ध्यान करें ध्यान मुद्रा में बैठकर अपने अंगूठे और तरजिनी को जोड़कर घुटने में रखें सुखाशन में बैठें और आग बंद करकी अपना ध्यान दोना बोहों के बीच में केंद्रित करें इसमें आपके मन में बहुत positive feeling आती है और थोड़ा self confidence भी आपका बहुत बढ़ता है जोर जोर से चिलाएं घर की छट पर या खुली जगह में या कहीं पर भी बहुत जोर जोर से चिलाएं इससे मन का भी डर दूर होगा और आपका अंदर बहुत confidence बढ़ेगा सुदर्शन क्रिया करें सुदर्शन क्रिया के बारे में थोड़ा रिसर्च करें या किसी योग गूरू से सीखें उसे अपने जीवन में शामिल करें सुदर्शन क्रिया शारेरिक मानसिक सभी परिशानियों के लिए बहुत अच्छा हाल होता है इससे मनिशी की सभी इंद्रिया नियंत्रित रहती है जिससे गुस्से में कमी आत्मे को बढ़ाने में बहुत इंपॉर्टन्ट है सूरे नमशकार करें सुरे नमशकार के सभी स्टेप्स को ध्यान रखते हुए स्वशन क्रिया के साथ करने से एक आग्रता बढ़ती है और इसमें मनुश्य में बहुत आत्मे विश्वास बढ़ता है दोस्तों जीवन में ऐसी क कोई परेशानी नहीं है जिसका हल नहीं है कई कमिया तो सकारात्मक विचारों से ही पूरी हो जाती है आत्मे विश्वास की कमी तब होती है जब हम किसी बात से डरते हैं या अपने आप में कमी महसूस करते हैं और इन दोनों कारणों को खतम करना आपके ही हात में हैं आत्म सबी कारियों के लिए नहीं बना होता है आपने कोशिश की यहीं आपकी सबसे बड़ी जीत है मुझे उमीद है कि आपको मेरा यह वीडियो अच्छा लगा होगा अगर आपको इस वीडियो से थोड़ी भी हल्प मिले तो कॉमेंट जरूर करें मेरा यह वीडियो बनाना तक हो जाएगा उपर वाला आप सभी को और आपके परिवार को स्वस्त रखें इसी कामना के साथ चलती हो दोस्तों और बहुत जल्दी मिलूंगे एक नए वीडियो के साथ अगर आपको मेरा यह वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक करें शेयर करें और दीपवली चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें धन्यवाद